नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel physical education with Anil में। मैं आपका अपना अनिल चौधरी लेके आया हूँ नई वीडियो। दोस्तों, जैसा कि आप सभी इस न्यूज़ से वाकिफ़ हैं कि उत्तर प्रदेश की mega vacancy UP TGT physical education आ चुकी है और काफ़ी अच्छे अमाउंट में वैकेंसीज़ हैं। इसके अलावा इस वीडियो में हम लोग सारी बातों को क्लियर करेंगे कि हमारे क्वेश्चंस किस प्रकार आएंगे, क्या मार्क्स रहेगा, कितना उसका ड्यूरेशन रहेगा, कि भाई टाइमिंग क्या रहेगी आपकी रिटन टेस्ट की, आपकी पात्रता क्या रहेगी, एलिजिबिलिटी क्या रहेगी, मतलब कि रिजर्वेशन किसे मिलेगा, यूपी स्टूडेंट्स को मिलेगा या अदर स्टूडेंट्स को भी मिल सकता है। इसके अलावा भाई पेमेंट की लास्ट डेट क्या है, ईडब्ल्यूएस कोटे में क्या आपको करना पड़ेगा, करेक्शन डेट है नहीं है, और कुछ ऐसे डाउट्स जो लास्ट टाइम हमने कमेंट बॉक्स में देखे थे। ठीक है, तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि टोटल नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस। तो जैसा कि आप जानते हैं इस पेपर में इंटरव्यू नहीं है, तो आपके टोटल नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस जो हैं वो आपका 125 है। ठीक है दोस्तों, 125 टोटल नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस रहेंगे। एक क्वेश्चन चार नंबर का है आपका, एक क्वेश्चन चार नंबर का है तो 125 क्वेश्चंस आपके 500 नंबर के हो जाते हैं। और यहाँ पे जिस हिसाब से इंटरव्यू नहीं है तो आपको मार्क्स भी थोड़े ज़्यादा लाने पड़ेंगे। लास्ट टाइम जैसा कि 85 के आसपास कट ऑफ देखी गई थी, पर उस टाइम इंटरव्यू भी था टीजीटी में, इस वजह से इस साल जैसी कि उम्मीद है तो 100 अगर आप मार्क्स लेके चलते हैं, 125 में से 100 क्वेश्चंस ठीक करेंगे तो आप सेफ जोन में हैं कम्प्लीटली, तो आप सिलेक्शन ले सकते हैं। ठीक है दोस्तों, बाकी तो फाइनल मेरिट ही बताएगी बाद में, आपकी वैकेंसी जब कारगर हो जाएगी बाद में। ठीक है, इसके अलावा अगर मैं बात करूं एग्जामिनेशन टाइम की कि भाई एग्जामिनेशन टाइम कितना रहेगा, तो वो आपका रहेगा दो घंटे का। ठीक है दोस्तों, दो घंटे का आपका टाइम रहेगा जिसमें आपको 125 क्वेश्चंस करने हैं। हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपका पेपर होगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इंग्लिश स्टूडेंट्स के लिए भी। ठीक है, अब आ जाते हैं आपकी एलिजिबिलिटी पे, पात्रता पे। तो पात्रता कुछ इस प्रकार है कि टीजीटी में जो कंफर्म्ड है एकदम 110% वो आपकी है सीपीएड और बीपीएड। ठीक है, क्योंकि नोटिफिकेशन में क्लियरली मेंशन कर रखा है कि सीपीएड एंड बीपीएड। हालांकि लास्ट टाइम बीपीई स्टूडेंट्स को भी ले लिया गया था, बीपीईएस। ठीक है, तो आप क्या कर सकते हैं, अगर बीपीई वाले आपको थोड़ा डाउट है तो आप ट्राई ज़रूर करें, आप मेरी बात को इतना सीरियस ना लें इस वाली को, आप ट्राई ज़रूर करें, डीमोटिवेट ना होए। अगर आपको ऑप्शन अवेलेबल दिखता है, कोई आपको लगता है कि हाँ कोई दिक्कत नहीं है भर देते हैं, तो भरें ज़रूर। आप ऐसा ना करें कि भरे ही ना। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट अगर हम देखें तो नेक्स्ट पॉइंट क्या है आपका, रिजर्वेशन। ठीक है, कि कोटा किस किस को मिलेगा, तो quota only and only UP students को मिलेगा। मतलब कि जैसे अगर कोई आदमी यूपी का है, वो ओबीसी में आता है तो उसे यूपी के एग्ज़ाम में कोटा मिलेगा। अगर कोई लेकिन हरियाणा का है और वो ओबीसी में आता है तो वो नहीं आपका रिजर्वेशन काम करेगा, आप जनरल में ही काउंट होंगे। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा आपका ईडब्ल्यूएस का भी यही है।
और अगर मैं बात करूँ आपकी इसमें जो ऊपर मैंने आपको एलिजिबिलिटी बताई है, तो उसमें आपको UP TET, C TET, H TET ऐसी कोई भी आवश्यकता की ज़रूरत नहीं है। आप सीधा फॉर्म भरिए, ठीक है। कुछ साथियों ने हमारे भर भी दिया है फॉर्म को, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा चलते हैं अब नीचे कुछ मेन पॉइंट्स पर। और आपने देख लिया होगा इसमें सामने ये भी लिखा है कि अदर स्टेट के स्टूडेंट्स के सामने क्रॉस मारा है, मतलब कि उन्हें कोटा नहीं मिलेगा, ठीक है दोस्तों। और जो एलिजिबिलिटी में ये पूछा जा रहा था कि भाई अगर हम यूपी के बाहर के स्टेट के हैं तो वो मान्य है, तो बिल्कुल मान्य है। आप मतलब कि आप फॉर्म भर सकते हो, हरियाणा के स्टूडेंट्स फॉर्म भर सकते हैं, वेस्ट बंगाल के स्टूडेंट्स फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। अब आ जाते हैं कुछ मेन पॉइंट्स पे जो आपका बिल्कुल ही बिल्कुल याद रखना है, बिल्कुल इसमें कुछ भी गलत नहीं करना है। तो 27 नवंबर आपकी लास्ट डेट है पेमेंट की, ठीक है। 27 नवंबर से पहले आप पेमेंट जरूर कर देना। सबमिशन फॉर्म का आपका 30 तारीख तक है, लेकिन लास्ट डेट आपकी 27 है, ठीक है। और फर्स्ट टाइम ईडब्ल्यूएस कोटा है, 10% कोटा, जैसा कि नरेंद्र मोदी साहब ने हमें दिया है ये सुविधा। तो इसका अगर आप बेनिफिट उठाना चाहते हो तो ये एक ही कंडीशन में होगा कि वो वित्तीय ईयर इसी साल का हो, मतलब कि आपका मे बी मेरे हिसाब से मार्च के लास्ट में वो वित्तीय ईयर शुरू होता है, ठीक है। तो उसके बाद आपका जो इनकम का जो सर्टिफिकेट है वो उसके बाद का बना होना चाहिए। अगर नहीं बना है आपका उसके बाद, इस साल मार्च के बाद नहीं बना है, तो आप अभी जाके, एक महीना है आपके पास ऑलमोस्ट, तो आप अभी जाके अप्लाई करें और बनवा लें और फिर अपने डॉक्यूमेंट्स डालें, ठीक है। और लास्ट क्या है, नो करेक्शन डेट सबसे महत्वपूर्ण है यहाँ पे, क्योंकि नॉर्मली हम कोई भी फॉर्म भरते हैं तो हम गलतियाँ अक्सर कर देते हैं, कोई कन्फ्यूजन हो जाती है, कोई कुछ बात हो जाती है, तो करेक्शन का कोई यहाँ पे आपको चांस नहीं मिलेगा। जो है आपका फॉर्म वही है जो ऐसा आप सबमिट करेंगे। तो बहुत ध्यान से पढ़िए, एक महीना है आपका, अच्छे से एकदम अप्लाई करिए, ठीक है दोस्तों। ये थी आपकी सारी बातें। अब अगर आप हमारे पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं, क्योंकि पेड ग्रुप से की साफ काफ़ी ज़्यादा हम पे रिक्वायरमेंट आ रही है और ग्रुप बन भी चुका है, 130 साथी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अभी ही 3-4 दिन में हमारे पास 130 साथी उस ग्रुप में हो चुके हैं। सामने आपके नंबर है, आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हो इस नंबर पे अगर आपको जुड़ना है। ग्रुप में आपको टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज़ करवाई जाएगी पूरे कोर्स की, और इसी एग्ज़ाम के लिए सबसे कारगर रहता है ग्रुप, क्योंकि इस एग्ज़ाम में क्या है, प्रीवियस क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आते हैं जो लास्ट टाइम आ रखे हैं। Physical Education हिस्ट्री से 4-5 क्वेश्चन आते हैं, तो वो आपको बढ़िया से कराई जाएगी, न्यूट्रिशन बढ़िया से कराया जाएगा। तो काफ़ी टॉपिक्स हैं जो आपको एकदम रट्टा मरवा दिया जाएगा, क्योंकि UP TGT एक आप कह सकते हैं कि 70 से 80% रट्टा है। बाकी वीडियोस हमारी देखिए, आपका जो मतलब 90 तक स्कोर कर पा रहे हैं, लेकिन जो 10-15 मार्क्स जिनके नहीं आ पाएंगे किसी वजह से, तो वो अगर वीडियोस देखेंगे तो कंसेप्चुअली उनको समझ के वो भी कर पाएंगे, ठीक है।
इसके अलावा अब कुछ स्टूडेंट्स के डाउट हैं, कुछ स्टूडेंट्स के कुछ डाउट हैं, जैसे कि शकुंतला, शकुंतला ये आईडी है कि नहीं की, और इन्होंने पूछा है क्या सर अदर स्टेट वाले भी फॉर्म को फिल कर सकते हैं क्या? तो बिल्कुल कर सकते हैं, आप इंडिया में हैं, आप इंडिया की किसी भी टेरिटरी में हैं, स्टेट में हैं, तो आप बिल्कुल भर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, कोई भी कन्फ्यूजन ना रखें। इसके बाद योगेश गुप्ता जी पूछते हैं, सर मेरा बीपीएड का रिजल्ट अभी आया नहीं है, क्या टीजीटी के लिए अप्लाई कर सकता हूं? तो देखिए, अगर आपका रिजल्ट आपकी फॉर्म फिलअप की डेट से पहले आ जाता है, लास्ट डेट से पहले, ठीक है, तो आप एकदम भर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, वेरीफाई के टाइम आप पास हो जाएंगे। लेकिन अगर आपका रिजल्ट आता है एक दिसंबर को, बारह दिसंबर को, तीस दिसंबर को या अगले साल, तो बिल्कुल भी आप मान्य नहीं है, कृपया परेशान ना होएं। ठीक है दोस्तों, अगला देख लेते हैं। नितिन पांडे जी कहते हैं नेगेटिव मार्किंग तो नहीं है ना? तो एकदम इन्होंने सही बोला है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो ये भी एक अच्छी बात है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है। ठीक है दोस्तों, अब आया एक और क्वेश्चन सुमित कुमार जी का, sir I want to join your paid group, fee क्या होगी? ठीक है, तो इन चीज़ों के लिए मैंने आपको पहले बता दिया, आप हमारी वीडियोस देखते रहते होंगे, उसमें नंबर मिल जाएगा, अभी भी मैंने सामने लगा दूंगा आपके लिए, तो आप इसको देख के हमें मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप पे और सारी डिटेल्स ले सकते हैं, समझ सकते हैं। और कृपया व्हाट्सएप ही करें प्लीज़, ठीक है, आपसे अनुरोध है, आप सबसे काफ़ी कॉल्स आ रहे हैं तो इतने अटेंड नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों आई विश मैंने काफ़ी डाउट्स आपके क्लियर करे हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है, कुछ इसमें दम लगा है, दमदार लगी है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपके कितने डाउट क्लियर हुए हैं। Have a nice day, bye bye.